ऐसे वाक्य जिसके अंत में लग रहा है, लग रही है हो, उस वाक्य को किस तरीके से बनाया जाता है इस वीडियो में जानेंगे। जैसे मिर्ची लग रही है, प्यास लग रही है, भूख लग रही है, गर्मी लग रही है, सर्दी लग रही है, धूप लग रही है, अच्छा लग रहा है, गंदा लग रहा है, बुरा लग रहा है, ऐसे कई सारे वाक्य हो सकते हैं जहां पर लग रहा है हो, वो उस सेंटेंस को कैसे बनाते हैं। पहला सेंटेंस है, इसमें लिखा हुआ है भूख लग रही है। भूख लग रही है, भूख के लिए अंग्रेजी होता है हंगरी, जिसे आप हंगर भी बोलते हैं। अब यहाँ पर है कि लग रही है, काम के कंटिन्यूटी को दिखाता है, मतलब यहाँ पर काम कंटिन्यू है। जब कोई काम कंटिन्यू होता है तो वहां पर वर्ब के फोर्थ फॉर्म को प्रयोग करते हैं, मतलब वी फोर प्रयोग करते हैं। और जब वी फोर प्रयोग करते हैं तो ये बताता है कि काम चल रहा है, काम जारी है। और वो काम जारी है, अगर हम इज एम आर के साथ वी फोर लगाते हैं तो ये बताता है प्रेजेंट में काम जारी है। अगर वॉज या वर के साथ हम प्रयोग करते हैं वी फोर तो ये बताता है पास्ट में काम जारी था, काम चल रहा था। और अगर will be के साथ वी फोर लगाते हैं तो ये बताता है कि काम फ्यूचर टाइम में चलता रहेगा। अब ऐसे वाक्य अगर आ जाए तो उसमें आप क्या बनाएंगे? यहाँ पर भूख के लिए तो हंगरी है, लेकिन लग रही है या लग रहा है, इसका अंग्रेजी क्या होगा? तो यहाँ पर अंग्रेजी क्या हो जाएगा? हमारे पास एक वर्ड है फील, और फील को हम कर देंगे फीलिंग, और जब फीलिंग कर देंगे यही सेंटेंस में वर्ब का काम करेगा, क्योंकि भूख लग रहा है ये तो दिखाता नहीं है, दिखता नहीं है, मतलब ये अनुभव होता है, ये महसूस होता है खुद को कि भूख लग रहा है। तो सेंटेंस में मुझे भूख लग रही है, I am feeling hungry. I am feeling मुझे महसूस हो रहा है, मुझे लग रहा है, हंग्री मतलब भूख। उसे भूख लग रहा है, ही इज हंग्री। अब यहाँ पर मैं अगर ऐसे भी बनाऊं ही इज हंग्री तो उसका भी मतलब वही है कि उसे भूख लग रहा है या वो भूखा है या उसे भूख है, ऐसे भी बोल सकते हैं। तो ये यहाँ पर हम फीलिंग हंग्री भी कर सकते हैं, चाहे तो हम सिर्फ हंग्री से भी दिखा सकते हैं। अगला वाक्य है सर्दी लग रही है। अब सर्दी के लिए हमारे पास वर्ड है कि हम यहाँ पर बोल देते हैं कोल्ड, इससे भी बना सकते हैं। लेकिन इससे बेटर वर्ड है हमारे पास और वो है फ्रीजिंग। फ्रीज मतलब ऐसा बोलते हैं जमना, सर्दी लग रही है, फ्रीजिंग हो रही है, तो इससे आप बनाते हैं। तो लग रही है तो लगना के लिए आप क्या बनाएंगे? लगना के लिए कुछ नहीं, क्योंकि फ्रीज वर्ब है तो ये आईएनजी के साथ आएगा, तो लग रही है साथ में ही मिल जाएगा। जैसे मुझे सर्दी लग रही है, मुझे एक रजाई दो। I am freezing, मुझे सर्दी लग रही है। गिव मी आ क्विल्ट, मुझे एक रजाई दो। उसे सर्दी लग रहा है, पंखा बंद कर दो, तो बोलते हैं ही इज फ्रीजिंग, उसे सर्दी लग रहा है। टर्न ऑफ द फैन, पंखा बंद कर दो, टर्न ऑफ कर दो। अब अगला है मिर्ची लग रही है। मिर्ची लग रही है तो इसके लिए हमारे पास दो कंडीशन है। एक मिर्ची है कि मिर्ची सच, सच में लग रहा है, तीखा लग रहा है, और एक मिर्ची वो है जहां पर लोग जलते हैं, जलनशील होते हैं, एक दूसरे को देखकर टांग खींचने का मन करता। अगर वो कंडीशन रहे तो इसके लिए हमारे पास वर्ड है जेलस, और जेलस का प्रयोग करेंगे। अन्यथा अगर सच में मिर्ची खाकर लग रहा हो तो वहां पर माउथ बर्निंग का प्रयोग करते हैं। इससे मुझे मिर्ची लग रही है, मतलब मैं मिर्ची खाया हूं तो मुझे तीखा लग रहा है, तो बोलेंगे माय माउथ इज बर्निंग, ऐसे हो जाएगा। और अगर जलनशील वाला अगर मिर्ची है तो अब यहाँ पर बोलेंगे रवि को मिर्ची लग रहा है, रवि इज फीलिंग जेलस, ऐसे बोलेंगे। ऐसे ही सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। अगला है उल्टा लग रहा है, सीधा लग रहा है, कुछ भी आप बोल सकते हैं, उल्टा लग रहा है। इसके लिए भी दो वर्ड हैं। एक है कि लुकिंग इनसाइड आउट और दूसरा है सिम्स रॉन्ग साइड अप। इसे तुम्हारा शर्ट उल्टा लग रहा है, your shirt is looking inside out. और दूसरा है मुझे यह उल्टा लग रहा है, I seem it wrong side up. दोनों का मतलब सेम है, बोलने का तरीका अलग है। अगला है गर्मी लग रही है, और गर्मी लग रही है मतलब फीलिंग हॉट। इससे प्रिया को गर्मी लग रही है, प्रिया इज फीलिंग हॉट। तुम्हें गर्मी लग रहा है, यू आर फीलिंग हॉट। तो यहाँ पर लग रही है मतलब अनुभव हो रहा है, महसूस हो रहा है, गर्मी मतलब हॉट। बुरा लग रहा है तो बुरा लग रहा है मतलब फीलिंग बैड, मुझे यहाँ बुरा लग रहा है, I am feeling it bad. Bad यहाँ पर एडजेक्टिव है तो ये सेंटेंस में आ सकता है ऑब्जेक्ट के बाद भी। I am feeling it bad, मुझे यह बुरा लग रहा है। उसे बहुत बुरा लग रहा था, he was feeling so bad, he was feeling so bad, उसे बहुत बुरा लग रहा था। तो फीलिंग बैड मतलब बुरा लग रहा था, इससे कोई भी काम में आपको बुरा लग रहा हो वहां पर आप सेंटेंस ऐसे ही बना सकते हैं।
अगला है प्यास लग रही है मतलब फीलिंग थर्स्टी। आप यहाँ पर प्यास लग रही है तो प्यास लगना का मतलब क्या? लगना मतलब अनुभव हो रहा है, दिखता तो नहीं है कि प्यास लगा है कि नहीं, तो अनुभव होता है, महसूस होता है कि प्यास लगा है, तो वहां पर बोलते हैं फीलिंग थर्स्टी। थर्स्टी का मतलब हो गया प्यासा। रवि को प्यास लग रहा है, Ravi is feeling thirsty. Aman को प्यास लग रहा था, अमन वाज फीलिंग थर्स्टी। तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि ये सभी प्रैक्टिस से ही समझ में आएगा कि सेंटेंसेस बनाते हैं तो ऑन द स्पॉट कैसे बोल सकते हैं। अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है मतलब सीमिंग गुड। तुम्हारा शर्ट अच्छा लग रहा है, your shirt is seeming good. उसका कार अच्छा लग रहा है, हिज कार सीम्स गुड। मतलब ये कि इज सीमिंग भी कर सकते हैं और सिम्स भी कर सकते हैं। मतलब ये सेंटेंस को प्रेजेंट इंडेफिनिट में भी बना सकते हैं और चाहे तो देखकर प्रेजेंट कंटिन्यूअस में भी बना सकते हैं। तो मर्जी आपका है, जिससे अच्छा लगे दोनों तरीके से बोल सकते हैं। अजीब लग रहा है, अजीब लग रहा है मतलब लुकिंग स्ट्रेंज। मुझे यह अजीब लग रहा है, I am looking it strange, I am looking it strange, मुझे यह अजीब लग रहा है। रवि को बहुत अजीब लग रहा है, Ravi is looking so strange. So strange का मतलब हो गया बहुत अजीब, बहुत डिफरेंट, ऐसे बोल सकते हैं। अब अगला शब्द है धूप लग रही है। अब धूप लग रही है मतलब फीलिंग सनबर्न। मुझे धूप लग रही है, एक छाता लाओ। I am feeling sunburn, bring an umbrella. Bring an umbrella मतलब एक छाता लाओ। हम लोगों को धूप लग रहा है या धूप लग रहा है, चलो पेड़ के नीचे बैठते हैं। तो we are feeling sunburn, let's sit under the tree. Under the tree मतलब पेड़ के नीचे, लेट्स सिट चलो बैठते हैं। तो फीलिंग सनबर्न का मतलब हो गया धूप लग रहा है या लग रही है। तो so guys, thanks for watching, that's all for today.